99 रन पर आउट हुए क्रिस गेल, पहले गुस्सा उतारते हुए फेंका बल्ला, फिर किया कुछ ऐसा जीता सभी का दिल। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, अगर आप भी क्रिस गेल को एक विस्फोटक बल्लेबाज मानते हैं तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें। किंग्स इलेवन पंजाब के अनुभवी बल्लेबाज क्रिस गेल राजस्थान के खिलाफ शतक बनाने से महज एक रन से चूक गए। 99 रन की शानदार पारी खेलने वाले गेल को जोफ्रा आर्चर ने बोल्ड किया। आउट होने के बाद गेल ने बल्ले पर अपना गुस्सा उतारा, लेकिन वह जाते जाते कुछ ऐसा कर गए जिसने सभी का दिल जीत लिया। इंडियन प्रीमियर लीग के तेरहवें एडिशन के पचासवें मुकाबले में पंजाब की टीम को राजस्थान रॉयल्स के हाथों हार का सामना करना पड़ा। पहले बल्लेबाजी करते हुए राजस्थान के सामने किंग्स ने छह विकेट पर 20 ओवर में एक सौ पचासी रन का स्कोर खड़ा किया था। इसमें क्रिस गेल की शानदार 99 रन की पारी शामिल थी। गेल इस मैच में दुर्भाग्यशाली रहे और एक रन से अपना सातवां ipl शतक बनाने से चूक गए। तिरसठ गेंदों पर छह चौके और आठ छक्के की मदद से 99 रन तक पहुंचने वाले गेल इसी स्कोर पर जोफ्रा आर्चर की गेंद पर बोल्ड हुए। महज एक रन से शतक बनाने से चूकने के बाद गेल ने जोर से बल्ले को अपने पैर पर मारा और उनका बल्ला काफी दूर जाकर गिरा। स्वभाव के बेहद हंसमुख और खेल भावना में विश्वास रखने वाले गेल का गुस्सा अपने आप पर था। मैदान से बाहर जाते जाते इस बल्लेबाज ने खेल भावना दिखाते हुए गेंदबाज जोफ्रा आर्चर से हाथ मिलाया और उनको विकेट हासिल करने पर शाबाशी दी। दोस्तों, अब क्रिस गेल के इस नेक काम की खूब जमकर तारीफ हो रही है और दिग्गज और क्रिकेट फैंस उनकी जमकर तारीफ और सराहना कर रहे हैं। तो दोस्तों, आप भी क्रिस गेल के इस नेक काम को लेकर अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। साथ ही क्रिस गेल के बारे में अपनी महत्वपूर्ण राय हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। ज्यादा जानकारी और क्रिकेट की अन्य तमाम खबरों के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।